दोस्तों, जब आप कोई भव्य इमारत को देखते हैं तो क्या आप समझते हैं कि उस इमारत को बनाने से पहले कागज़ पर उसका नक्शा बनाया गया होगा, या सीधे ही कुछ मिस्त्री आए और सीमेंट व ईंटें बेतरकीब लगाकर इमारत बनाने लगे, बाद में अपने आप इमारत बन गई? कोई भी भवन बिना नक्शे बनाया नहीं जाता। चलिए अब कल्पना कीजिए कि आप सेना में कैप्टन हैं, आपको एक युद्ध जीतना है, तो आप क्या करेंगे? कोई रणनीति बनाकर युद्ध करेंगे या सैनिकों को कह देंगे पहले युद्ध आरंभ तो करो, फिर देख लेंगे कि कैसे कैसे लड़ना है। आपने एक कहानी सुनी होगी कि प्राचीन काल में एक बहुत बड़ा व्यापारी था, उसके चार पुत्र थे। जब वह वृद्ध हो गया तो उसने सभी बेटों को एक एक रुपया दिया और कहा कि जाओ इस एक रुपये से व्यापार करके दो रुपये कमा कर दिखाओ। जो ऐसा कर पाएगा उसे ही मैं अपने व्यापार की जिम्मेदारी सौंपूंगा। वह व्यापारी यह देखना चाहता था कि उसके किस बेटे में व्यापार करने की क्षमता है, क्योंकि ज़्यादातर लोग व्यापारी नहीं जुआरी होते हैं। वे व्यापार करने के मूल मंत्र को नहीं जानते कि व्यापारी रणनीति से व्यापार करता है, जुआरी तो बस सीधे कूद पड़ता है, बाद में सोचता है कि क्या रणनीति बनानी चाहिए। यानी कि आपके लिए पहली trading tips यह है कि शेयर बाज़ार में ट्रेड करने से पहले रणनीति ज़रूर बनाएं। यह रणनीति बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, ऐसे ही आपको ऐसे ही trading tips आपको STOCK MARKET में सफल होने के 41 टिप्स नाम के बुक में दिया गया है, उसे महेंद्र कौशिक जी ने लिखा है। अगर आप उस ब-, उस बुक को परचेस करना चाहते हैं तो आपको उस बुक का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया जाएगा, आप वहां से जाके उस बुक को पढ़े, पढ़ें और उसका पूर्ण लाभ उठाएं। बहुत अच्छी बुक है दोस्तों, ये आपको बहुत यूज़फुल रहेगी। दोस्तों, अगर आप STOCK MARKET में trading करना चाहते हैं और आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो आपको ज़ीरोधा और एंजल ब्रोकिंग दोनों का भी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप वहां पे जाके फ्री में अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। Thanks for watching this video. Thank you दोस्तों।